सनीचर से शुरू होने वाली दुनिया की सबसे बड़ी टीकाकारी मुहिम के लिए मुल्क तैयार। दिल्ली समेत 13 शहरों में पहुंची वैक्सीन की पहली खेप। पहले मरहले में 3 करोड़ सेहत और फ्रंट लाइन वर्कर्स को लगाया जाएगा टीका। कोविड-19 के खिलाफ जंग में भारत अपनी हालत मुसलसल कर रहा है मुस्तहकम। गुज़िश्ता 24 घंटों में पिछले 7 महीनों में एक ही दिन में सबसे कम 12,584 नए मामले दर्ज। 25 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में कोविड-19 के एक्टिव मामलों की तादाद 5,000 से नीचे। कोविड-19 के आगाज़ की जांच के लिए आलमी इदारा सेहत की माहिरीन की टीम कल पहुंचेगी वुहान। WHO सरबराह ने कहा कि तंजीम वायरस के जरिए की शिनाख्त करने के मिशन पर चीन के साथ काम करने के लिए है तैयार। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर का बयान, आलमी दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में भारत हमेशा रहा है सबसे आगे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में दहशतगर्दी के आलमी चैलेंज पर भारत का मौक़िफ़ किया पेश। कुछ मुल्कों में पर दहशतगर्दी की हिमायत करने और माली इनायत का आयद किया इल्ज़ाम। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के 5 बरस हुए मुकम्मल। इस मंसूबे से फसल से नुकसान का सामना कर रहे किसानों को मिला फ़ायदा। कर्नाटक काबीना की आज होगी तौसी। रियासत की 34 रुकनी काबीना में 7 वजारतें हैं खाली। 7 नए चेहरों को काबीना में किया जाएगा शामिल। अमेरिकी नायब सदर माइक पेंस ने Donald Trump को सदर के ओहदे से बरतरफ करने की तजवीज़ की मुस्तरद। अमेरिकी कांग्रेस में आज वोटिंग। FBI ने गुज़िश्ता हफ्ते कांग्रेस पर हमले के मामले में अब तक 160 अफराद को किया गिरफ्तार।
और English premiere League में मैनचेस्टर यूनाइटेड ने Burnley को 1-0 से दी मात। पॉइंट्स टेबल में लिवरपूल को पीछे छोड़ते हुए मैनयू ने हासिल किया पहला मकाम। आदाब नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं साइमा खान। अब खबरें तफसील से। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में आलमी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अपनी जंग जारी रखने के लिए 8 नुकाती एक्शन प्लान की तजवीज़ पेश की। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग जब ही लड़ी जा सकती है जब सभी ममालिक ईमानदारी से इसके ख़िलाफ़ महाज़ आराइयों और दोहरी पॉलिसी को अपनाना ख़त्म करें।
Has been itself battling terrorism for many decades with great resolve. These proposals have been framed with the interests of the entire international community in mind. It is time that all nations walk the talk against terrorism and commit themselves to the goal of zero tolerance.
वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि दहशतगर्दों की फंडिंग के तमाम ज़राए, मजहबी इंतहा पसंदी को हवा देने वाले नज़रियात की तशहीर और सोशल मीडिया व दीगर प्लेटफार्मों पर इंतहा पसंदी पर मबनी नज़रियात से सख्त मुकाबला करके ही दहशतगर्दी पर कदगन लगाया जा सकता है।
We must firmly discourage exclusivist thinking that divides the world and harms our social fabric. Such approaches facilitate radicalization and recruitment by breeding fear, mistrust, and hatred among different communities. Enlisting and delisting individuals and entities under the UN sanctions regime must be done objectively, not for political or religious considerations. Proposals in this regard merit due examination before circulation.
Karnataka में आज वज़ीर आला BS Yediyurappa अपनी वज़ारती काबीना में तौसी करेंगे। रियासत की 34 रुकनी काबीना में 7 ओहदे खाली हैं। काबीना की इस देरीना तौसी के सिलसिले में ही गुज़िश्ता दिनों वज़ीर आला येदियुरप्पा ने दिल्ली में बीजेपी की आला क़यादत से मुलाकात की थी। काबिल ज़िक्र है कि रियासती काबीना में तौसी अरसा दराज से ज़ेर इल्तिवा है। दिल्ली में वज़ीर आला येदियुरप्पा ने पार्टी सदर JP Nadda और मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात की थी। इस दौरान पार्टी के रियासती इंचार्ज अरुण सिंह भी मौजूद थे। और भारत ने कोरोना की वबा के खिलाफ जंग में एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। कोरोना के खिलाफ हुकूमत के सख्त इक़दामात से बेहतर नताइज बरामद हो रहे हैं। रोज़ाना कोविड-19 के नए मामलात कमी के साथ दर्ज हो रहे हैं। तकरीबन 7 माह बाद गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सिर्फ 12,584 नए मामला सामने आए हैं। 18 जून 2020 को के महीने के मामलात के तादाद अगर देखी जाए तो 12,881 थी, जहां कोविड-19 से रोज़ाना शरह अमवात में कमी आ रही है। वहीं सेहतियाब मरीजों की तादाद में भी तेज़ रफ्तारी से इजाफा जारी है। मरकज़ी हुकूमत और समाज की मुश्तरका काविशों के बाइस मौसर हिकमत अमली अपनाए जाने की वजह से कोविड-19 के मामलात में मुसलसल कमी आ रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 से 167 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं। मुल्क में कोविड-19 के एक्टिव मामलात की तादाद 2,16,558 रह गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजमूई तौर पर एक्टिव मामलात में 5,968 की कमी भी दर्ज हुई है। कौमी सतह पर मुश्तरका काविशों की वजह से 25 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में एक्टिव मामलात 5,000 से कम हैं। दूसरी तरफ 32 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में एक्टिव मामलात 10,000 से कम सामने आए हैं। सेहतियाब अफराद की मजमूई तादाद 1 करोड़ 1 लाख से ज़्यादा है, जिसकी वजह सेहतियाबी की शरह 96.49% हो गई है। एक्टिव मामलात में से सेहतियाब अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफा जारी है। फिलहाल ये फ़र्क 98,94,736 पर पहुंच गया है। बरतानिया में पाए गए दूसरे किस्म के कोरोना वायरस से अब तक मुल्क में मजमूई तौर पर 96 अफराद मुतासिर हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान इस नौइयत का कोई भी नया मामला सामने नहीं आया है। 16 जनवरी से शुरू होने वाली दुनिया की सबसे बड़ी टीकाकारी मुहिम के लिए मुल्क पूरी तरह से तैयार है। दिल्ली समेत 13 शहरों में वैक्सीन की पहली खेप पहुंच चुकी है। पहले मरहले में 3 करोड़ हेल्थ केयर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। और टीकाकारी मुहिम पर मजीद तफसीलात के लिए आइए बात करते हैं हमारे नुमाइंदे नितेंद्र सिंह से। नितेंद्र, ये सबसे बड़ी दुनिया की टीकाकारी मुहिम कही जा रही है, काम बड़ा मुश्किल है, चैलेंज से भरा हुआ है। किस तरह से रियासतें तैयार हैं और क्या क्या तैयारियां उन्होंने कर रखी हैं, किस तरह से इस मुहिम की शुरुआत होगी?
संसाधन है वो एक तरह से दुरुस्त कर लिए गए हैं, ड्राई रन भी हो चुका है और टीका के खेप भी पहुंच गया है। करीब करीब 60 लाख डोज विभिन्न राज्यों में अलग अलग जगहों पे टीका पहुंच चुका है और 14 जनवरी तक सभी टीके पहुंच जाएंगे और उसके बाद 16 जनवरी से अपने जो निर्धारित तिथि है उस दिन से टीकाकरण शुरू हो जाएगा। उसको लेकर के जिला स्तर पे, ब्लॉक स्तर पे और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्तर पे पूरी तैयारी की गई है और बहुत ही फुल प्रूफ व्यवस्था है। लोगों को अपने बारी का इंतजार करना है। पहले चरण में स्वास्थ्य कर्मियों को ये टीका लगेगा और उसके बाद फ्रंट लाइन वर्कर है उनको टीका लगेगा और सबके डाटा कोविन ऐप पे अपलोड कर दिया गया। करीब 1 करोड़ से ज्यादा डाटा अपलोड हो चुका है और ये जो स्वास्थ्यकर्मी है, जिसमें डॉक्टर, नर्स और बाकी जो स्वास्थ्यकर्मी है उनको टीका सबसे पहले दिया जाएगा। सबसे बड़ी बात है कि ये टीका 2 डोज का होगा और 28 दिन के अंतराल पर दूसरा डोज लगेगा और उसके 14 दिन बाद इसमें जो प्रोटेक्शन की जो एंटीबॉडी और बाकी जो तमाम चीजें हैं वो डेवलप होंगी। तो उसके बाद इतने दिनों तक भी आप सबको जो भी टीका लगाएंगे उनको मास्क लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है और जो हम लोग लगातार हाथ धोते रहते हैं या सैनिटाइज करते रहते हैं उसका पालन करते रहना है। और आज भारत बायोटेक का जो वैक्सीन है कोवैक्सीन, उसकी भी पहली खेप दिल्ली पहुंच चुकी है। तो निश्चित तौर पे हम मानते हैं कि अगले जो 14 तारीख तक सभी जगह तक पहुंच जाएगा टीका और 16 तारीख से टीकाकरण होगा।
नितेंद्र, जिस तरह से आप ये बता रहे हैं कि पहले हेल्थ वर्कर्स को, उसके बाद फ्रंट लाइन वर्कर्स को ये टीका लगाया जाएगा और डेटा भी अपलोड कर दिया गया है। साथ ही साथ जब आप टीका लगाने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको मास्क पहनना बहुत ज़रूरी होगा। ये तमाम गाइडलाइंस जो आप बता रहे हैं, आम लोग इसको किस तरह से जान सकते हैं?
देखिए, अभी आम लोगों के लिए टीकाकरण नहीं हो रहा है। जब इन 3 करोड़ लोगों का टीकाकरण हो जाएगा उसके बाद 50 साल से अधिक उम्र के जो लोग हैं और जिनको दूसरी कोई गंभीर बीमारियां हैं उनको टीका दिया जाएगा। उसकी भी अनाउंसमेंट सरकार करेगी जब वक्त आएगा। लेकिन हम सबको तब तक जो कोविड का व्यवहार हम बोलते हैं उसको अपनाते रहना है, क्योंकि वायरस अभी हमारे देश में है, हमारे समाज में है। तो वायरस अभी काफी बदलाव करता है, बहुत ही चालाक वायरस है, इसीलिए हमें मास्क लगाना है और जो 2 गज की दूरी है उसका पालन करते रहना है और हमें सावधानी और एहतियात बरतना है। हालांकि केंद्र सरकार, राज्य सरकार और पूरे देश के जो नागरिक हैं उनके प्रयासों का नतीजा है कि आप देख रहे हैं कि बीते 24 घंटे में सिर्फ 12,000 केसेज आ रहे हैं। अगर औसतन पिछले एक हफ्ते का हम डाटा देखें तो बहुत केस कम हो गया है, लेकिन इसको और भी कम करना है और उसके लिए जरूरी है कि हम लोगों को सावधानी और सतर्कता बरतनी है।
जी नितेंद्र, इस वक्त हम आपको रोकना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम तफसीलात के लिए। अमेरिका से एक बड़ी खबर आ रही है जहां पर डेमोक्रेटिक के ज़रिए कंट्रोल अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान के तहत आज सदर Donald Trump के इक़्तिदार से बरतरफ करने के लिए वोटिंग हो रही है और इस वक्त वोटिंग शुरू हो चुकी है। इसी पर मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं हमारे नुमाइंदे अभिषेक से। अभिषेक, क्या ताज़ा जानकारी है आपके पास?
जो फिलहाल बात थी कि 25th amendment को इन्वोक करने की वाइस प्रेसिडेंट पेंस के द्वारा, वो नहीं हुआ है। जिसके बाद डेमोक्रेट्स ने पहले कहा कि वो इम्पीचमेंट का प्रोसेस पूरी तरह से शुरू करेंगे और वही इम्पीचमेंट का प्रोसेस शुरू हुआ है Donald Trump के खिलाफ। कहा जा रहा है कि उनके खिलाफ जो रेजोल्यूशन प्रस्तावित किया गया है उसमें ये बताया गया है कि उन्होंने इंसरेक्शन को ऑर्गेनाइज किया है और मॉब को वायलेंस के लिए उन्होंने उकसाया है और इन्हीं दोनों ग्राउंड पे ये पूरी जो इम्पीचमेंट का प्रोसेस है वो शुरू हुआ है। और अभी फिलहाल जो वोटिंग होती है, वोटिंग के बाद ये प्रोसेस सिर्फ शुरू होगा। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में वोटिंग अगर एक मेजोरिटी वोटिंग उनको मिल जाती है, यानी 50% और प्लस वोटिंग अगर इसकी इम्पीचमेंट के पक्ष में जाती है, तो ये इम्पीचमेंट की प्रोसेस शुरू मानी जाएगी और इसको कंप्लीट करने के लिए अब अगली प्रक्रिया सीनेट में होगी, जहां पर एक बार फिर से डेमोक्रेट्स का बहुमत है, लेकिन वहां पर भी उन्हें एक ज्यादा बड़ी बहुमत की दरकार होगी, जो कि शायद 2/3 हो सकती है। मौजूदा समय में हमने देखा है कि बहुत ज्यादा जो रिपब्लिकन सीनेटर्स हैं वो खुलकर ट्रंप के खिलाफ सामने आए हैं और ऐसे में बहुत मुमकिन है कि सीनेट में ये प्रस्ताव पारित हो जाए, 2/3 मेजोरिटी की रिक्वायरमेंट जो है सीनेट की वो भी पूरी हो जाए इम्पीचमेंट के लिए। फिलहाल इसको अभी देखने के लिए थोड़ा सा वक्त हमारे पास बाकी है। एक और अहम बात जी,
जी अभिषेक, हम ये जानना चाहेंगे आपसे कि कितना मजीद और वक्त लगेगा इस पूरे अमल को होने में?
देखिए, जो सीनेट पे अभी अगर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के इम्पीचमेंट का प्रोसेस पास कर देती है, जो कि बहुत ज्यादा मुमकिन है, तो इसके बाद ये प्रक्रिया सीनेट में जाएगी और सीनेट की जो अगली बैठक है वो 19 जनवरी के बाद होनी है, यानी 20 तारीख को जब बाइडेन शपथ ले रहे होंगे। ऐसे में बहुत ज्यादा इस बात के कयास वहाँ के पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स लगा रहे हैं कि जो डेमोक्रेट पार्टी के जो वहाँ के सरबराह हैं, जो वहाँ पर सीनेटर हैं, वो कोशिश कर सकते हैं कि इसे एक इमरजेंसी प्रोविजन के तहत सीनेट की बैठक को जल्दी से जल्दी कन्वीन किया जाए ताकि इम्पीचमेंट की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए।
जी
एक और बात मैं यहाँ बताना चाहूंगा कि अगर ये इम्पीचमेंट की प्रक्रिया बढ़ती है तो अभी Donald Trump पर सीधे उनको डिफेंड करने का भी मौका दिया जाएगा और बहस चलेगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बहुत जल्दी से सुनवाई हो जाएगी, तो बहुत संभव है कि ये प्रक्रिया थोड़ी खींच भी जाए।
जी
हालांकि वहाँ के पॉलिटिकल एक्सपर्ट ये भी कह रहे हैं कि सीनेट को असीमित पावर है, सीनेट चाहे तो बहुत ही जल्दी इस पूरी प्रक्रिया को खत्म कर सकती है और इम्पीचमेंट का प्रोसेस बढ़ा सकती है।
जी अब अभिषेक, आपसे एक बात और जानना चाहेंगे हम कि जिस तरह से वहाँ पर एक इमरजेंसी की सूरत हाल बनी हुई है और रोज़ एक नई खबर आ रही है कि जब तक हलफ बर्दारी नहीं हो जाती है तब तक कुछ भी हो सकता है, उस सूरत हाल से निपटने के लिए वहाँ पे क्या कदम उठाए जा रहे हैं और वो उसके क्या ताज़ा हालात हैं?
फिलहाल देखिए, दो वहां पर पैरेलल अभी जो टर्मॉइल चल रहा है यूएसए में, पहला है एडमिनिस्ट्रेटिव टर्मॉइल, जो कि वहां के हमने देखा कि किस प्रकार से भीड़ ने कैपिटल हिल, जो उनका एक तरीके से कहें हमारी पार्लियामेंट की तरह है, उसको किस तरह से स्टॉर्म किया, उसको किस तरह से आक्रमण किया उस पर और वहां तोड़फोड़ की। 5 लोग इस पूरे जो केओस था उसमें उनकी मौत भी हो गई है। ये बहुत दर्दनाक हादसा हुआ है। तो एक तरफ तो फेडरल एजेंसीज हैं और वहां की जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो उन सारे गुनाहगारों को पकड़ने की और उनको सजा दिलाने की कोशिश कर रही हैं। पूरे यूएस में से तमाम जो टिप्स मिल रहे हैं वहां की एजेंसीज को, लाखों वीडियो शेयर किए गए हैं और टिप्स शेयर किए गए हैं उन लोगों के जो कि उस भीड़ का हिस्सा थे जिसने कैपिटल हिल पर हमला किया था। एक तरफ तो ये चल रहा, दूसरी तरफ जो वहां के जो डेमोक्रेट पार्टी है वो पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि किसी भी तरीके से राजनीतिक और कानूनी जो प्रोसीजर है उनका पालन करते हुए Donald Trump को इम्पीच किया जाए और उन्हें पद से हटाया जाए। माइक पेंस, जिन पर की Donald Trump को उम्मीदें थी कि वो शायद 25th amendment को इन्वोक करेंगे ताकि जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं उनको तत्काल प्रभाव से हटाकर माइक पेंस अपनी मेजोरिटी ऑफ कैबिनेट के साथ राष्ट्रपति पद की जिम्मेदारी संभालेंगे, जब तक कि जो बाइडन 20 तारीख को पूरी तरह से राष्ट्रपति के पद की शपथ नहीं लेते, वो नहीं हुआ है। माइक पेंस ने इस पूरी प्रक्रिया को खारिज कर दिया है। अब ये जो इम्पीचमेंट का प्रोसेस चलेगा ये भी लग ऐसा रहा है कि ये लंबा खिंच सकता है और ऐसे में जो प्रेसिडेंसी है Donald Trump की वो खतरे में नहीं है। हालांकि इम्पीचमेंट प्रोसेस की जो दो प्यूनिटिव एक्शन हो सकते हैं, यानी पनिशमेंट एक्शन हो सकते हैं Donald Trump पर फ्यूचर में, वो यही हो सकते हैं एट मैक्स कि जो Donald Trump है वो फ्यूचर में प्रेसिडेंट के पद के लिए चुनाव में खड़े नहीं हो पाएंगे और एक पूर्व राष्ट्रपति के रूप में जो भी सुविधाएं, सहूलियतें और सुरक्षा मुहैया कराई जाती हैं, शायद ट्रंप को उस सुविधा और उन सहूलियतों से बैन कर दिया जाए। तो ये दो प्यूनिटिव एक्शन है जो कि ट्रंप पर अभी हो सकते हैं।
जी, वो महरूम हो जाएंगे।
फिलहाल हमें देखना होगा कि इम्पीचमेंट का प्रोसेस कितना ज्यादा लंबा चलेगा।
अभिषेक, ये तो इम्पीचमेंट का जो प्रोसेस है ये तो पता नहीं अभी कितना लंबा चलेगा, लेकिन हाल फिलहाल में जो अमेरिकी जो इस वक्त Donald Trump ने जो ऑर्डर पास किए हैं उसकी क्या सूरत हाल है? क्या वो अभी भी जारी रहेंगे जब तक ये अमल चलता रहेगा?
बिल्कुल, क्योंकि अभी भी हम जितने भी पॉलिटिकल टर्मोइल की बात कर लें, सत्य जो सच है वो यही है कि Donald Trump अमेरिका के लीगल राष्ट्रपति हैं और उनको अभी तक समर्थन प्राप्त है। जब तक कि इम्पीचमेंट का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता, कानूनी तौर पर उनको सारे अधिकार मिले हुए हैं और जो कहें तो एक तरीके से दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी के सबसे बड़े नेता के रूप में सबसे ज्यादा और सीमित पावर अभी भी Donald Trump के पास में है और उनकी कैबिनेट के पास में है। तो एक राष्ट्रपति के रूप में उनके पास सारी जो प्रिविलेजेस हैं, सारी सुरक्षाएं हैं और सारी जो जिम्मेदारियां यूनाइटेड स्टेट्स की अभी भी उनमें इन्वेस्टेड हैं।
अभिषेक, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम तफसीलात के लिए। तो नाज़रीन, आपको फिर बता देते हैं कि डेमोक्रेटिक के ज़रिए कंट्रोल अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान के तहत आज सदर Donald Trump को इक़्तिदार से बरतरफ करने के लिए अमेरिकी आइन की 25वीं तरमीम को नाफिज करने से मुतालिक इल्ज़ाम पर वोटिंग इस वक्त जारी हो गई है।
अभिषेक से इसी पर और मज़ीद तफसीलात के लिए जुड़ जाते हैं। अभिषेक, इस वक्त वहाँ की क्या सूरत हाल है और थोड़ी सी तफसील बताएं इसके बारे में। आपको बता दें कि डेमोक्रेटिक के ज़ेरे कंट्रोल अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान के तहत आज सदर Donald Trump को इक़्तिदार से बरतरफ करने के लिए वोटिंग इस वक्त हो रही है। वहाँ इस इल्ज़ाम के तहत अमेरिकी नायब सदर माइक पेंस ने इस तजवीज़ को मंजूर कराने के लिए काबीना की क़यादत करने की अपील की गई थी, जिसे उन्होंने मुस्तरद कर दिया। वाज़ेह रहे कि ट्रंप हामियों के जरिए कैपिटल बिल्डिंग में तशद्दुद के बाद ऐवान नुमाइंदगान में डेमोक्रेटिक मेंबरान ने यह फैसला किया था। और एक बार फिर से हमारे साथ हमारे नुमाइंदे अभिषेक जुड़ गए हैं। अभिषेक, इस वक्त वहाँ क्या ताज़ा सूरत हाल है वोटिंग की?
देखिए, अभी जो पूरी प्रोसेस है वोटिंग की वो चल रही है और इसको थोड़ा सा वक्त अभी और लगेगा और हम सब जान पाएंगे खुलकर कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्होंने क्या कुछ फैसले लिए हैं इम्पीचमेंट के लिए और क्या ट्रंप के जो इम्पीचमेंट का प्रोसेस है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने पास कर दिया है। अगर ये प्रोसेस पास हो जाता है साइमा, तो इसके बाद ये सारा मसला जाएगा सीनेट में, क्योंकि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव एक तरीके से सिर्फ अप्रूवल देती है कि हाँ इन पर इम्पीचमेंट चलाया जा सकता है और उसको जज करने का काम, उनके जो मेरिट्स हैं उनको आर्ग्यू करने का काम, ये सारा काम सीनेट में होगा।
जी
और इसीलिए सीनेट में भी इम्पीचमेंट प्रोसेस को पास कराना ये बड़ी मुश्किल का काम होगा डेमोक्रेट्स के लिए। हालांकि डेमोक्रेट्स के पास सीनेट में मेजोरिटी है, लेकिन जो 2/3 मेजोरिटी चाहिए होगी वो उनके पास नहीं है। उनके पास बहुत ही जो माइनॉरिटी वाली मेजोरिटी है, बहुत ही छोटी मेजोरिटी है। हालांकि एक जो मसला हुआ अभी हाल के दिनों में हमने देखा कि बहुत ज्यादा जो रिपब्लिकन जो सीनेटर्स हैं वो खुलकर सामने आए हैं Donald Trump के इम्पीचमेंट के फेवर में, यानी कि जो रिपब्लिकन पार्टी से समर्थन है वो भी Donald Trump का खिसकता हुआ नजर आ रहा है। और ऐसे हालत में बहुत मुमकिन है कि जो इम्पीचमेंट का प्रोसेस हो वो एक तरीके से अप्रूव हो जाए सीनेट में भी। हालांकि जितने लोगों ने बयान दिए हैं, क्या वो वोटिंग के वक्त भी उनके साथ रहेंगे या उनके Donald Trump के साथ, या वो वोटिंग के वक्त डेमोक्रेट्स के साथ रहेंगे, इसको देखने के लिए हमें थोड़ा सा इंतजार अभी और करना होगा। ये प्रोसेस जब कंप्लीट होता है और जब इसकी वोटिंग होती है, हम तभी खुलकर इस बारे में कुछ देख पाएंगे कि क्या हालात रहे और लोगों ने किस तरीके से Donald Trump को सपोर्ट किया या उन्हें सपोर्ट नहीं किया।
अभिषेक, एक बार आपसे फिर से ये जानना चाहेंगे कि वो कौन कौन से इल्ज़ामात हैं जिसके तहत उन पे इल्ज़ाम लगे हैं, जिसके तहत ये इम्पीचमेंट का प्रोसेस चल रहा है पूरा।
देखिए, वहां पर एक प्रक्रिया थी कि 25th amendment को इन्वोक करने की बात की जा रही थी, जिसको कि उन्होंने मना कर, जो माइक पेंस है, अगर 25th amendment invoke होता तो वो वहां पर उसे मना कर सकते थे। उसके हिसाब से वो जो कैबिनेट की जो मेजोरिटी है वो ये फैसला ले लेती माइक पेंस के साथ कि ये राष्ट्रपति जो है वो अपनी ड्यूटीज को फुलफिल करने में सक्षम नहीं है और ऐसी सूरत में इसे हटा देना उचित है यूएस की सुरक्षा के लिए और उसकी डेमोक्रेसी के लिए। ये नहीं हुआ है। माइक पेंस ने इसको खारिज कर दिया। नैन्सी पेलोसी को लिखे गए एक पत्र में उन्होंने कहा कि इससे पहले भी जब तो पहले उन पर दबाव बनाया गया था कि वो जो पूरी चुनाव की प्रक्रिया है उसे रिजेक्ट कर दें, तभी उन्होंने इस तरीके की दबाव के प्रेशर में वो नहीं आए थे। और एक बार फिर जब ये इम्पीचमेंट की पूरी प्रोसेस चलाई जा रही है और उन पर दबाव बनाया जा रहा है कि वो 25th amendment को इन्वोक करें, वो एक बार फिर से इस तरीके की पॉलिटिकल प्रेशर में नहीं आएंगे और जो उनका कॉन्शियंस कहता है वो उसके हिसाब से जाएंगे। और जिसके बाद ये तय किया गया डेमोक्रेट्स के द्वारा कि वो इस पूरी प्रक्रिया को वोटिंग के तहत लाएंगे। वोटिंग के तहत अगर ये चीज जाती है तो बहुत संभव है कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव इसको अप्रूव कर देगी, जिसके बाद इम्पीचमेंट का प्रोसेस अप्रूव होने के बाद ये पूरा मसला सीनेट में जाएगा, जो इस फैसले को मेरिट के हिसाब से जज करेगी।
जी
यहाँ पर ये जो 14th amendment को इन्वोक करने की बात की गई है, जिसमें रेजोल्यूशन में बताया गया है कि जो एक उन्मादी भीड़ थी जिसका नेतृत्व ट्रंप ने किया है, एक तरीके से रिसरेक्शन यानी देशद्रोह के बराबर का लगभग ये मामला बनता है उसमें Donald Trump पे, और ऐसी हालत में उनको राष्ट्रपति पद पर नहीं रहना चाहिए। और जो 14th amendment है वो यही कहता है कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसने देशद्रोह के काम किया हो या किसी भीड़ को उकसाया हो, हिंसा के वारदातों में शामिल रहा हो, वो राष्ट्रपति पद के लिए योग्य नहीं है।
जी अभिषेक, जिस तरह से हमने देखा था कि वहाँ पे तारीख में पहली बार इस तरह का हुआ था कि जिस इतने बड़े पैमाने पर वहाँ पर हमला हुआ और उन सब के पीछे ट्रंप उसमें बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं किया, यही उनके ऊपर इल्ज़ाम है।
तो अगर ये रेजोल्यूशन पास होता है,
तो अगर ये इम्पीचमेंट का प्रोसेस पूरा हो जाता है तो ट्रंप के ऊपर किस तरह की मुश्किलें उनके आगे के लिए भी पैदा होंगी?
देखिए ट्रंप के खिलाफ फिलहाल तो मुश्किल थोड़ा उसकी संभावना कम लगती है, क्योंकि अब बहुत ही करीब 9 दिन की नहीं बचे होंगे।
By Mr. Adam Smith of Washington State pursuant to HRES 8. I inform the House that Mr. Smith will vote yes on HRES 21.
For what purpose does the gentleman from California seek recognition?
Mr. Speaker, as member designated by Congressmember Napolitano, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Congressmember Napolitano will vote yes on HRES 21. And Mr. Speaker, as member designated by Congressmember Costa, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Congressmember Costa will also vote yes on HRES 21.
For what purpose does the gentleman from Nebraska seek recognition?
अभिषेक, आपसे एक बार फिर से आपकी तरफ बढ़ेंगे। इस वक्त कांग्रेस की वोटिंग वहां पर चल रही है, क्या मजीद तफसीलात हैं आपके पास?
वोटिंग चल रही है, अभी वोटिंग पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है। जो मामला लग रहा है वो ऐसा लग रहा है कि ये जो रेजोल्यूशन है वो पास हो जाएगा और अगर ये रेजोल्यूशन पास हो जाता है तो ये पूरी प्रक्रिया एक बार फिर से चलेगी सीनेट में। सीनेट में डेमोक्रेट ने अभी हाल में एक बहुमत हासिल कर लिया, लेकिन वो बहुमत बहुत ही छोटा सा है। तो क्या जो पूरी जो 2/3 मेजोरिटी चाहिए तुरंत उसे खत्म करने के लिए, Donald Trump को एज ए प्रेसिडेंट हटाने के लिए, ये एक पेचीदा मसला होगा क्योंकि करीब 50 ही जो डेमोक्रेट्स हैं वो सीनेटर हैं वहां पर। एक जो बात इनके हक में जाती है डेमोक्रेट्स के इम्पीचमेंट प्रोसेस के कि अभी हाल के दिनों में बहुत ज्यादा जो रिपब्लिकन सीनेटर्स हैं उन्होंने कहा है कि वो Donald Trump से खुश नहीं है और Donald Trump को हटाया जाना चाहिए। तो ऐसी हालत में क्या जब ये वोटिंग होगी तो वो इम्पीचमेंट के पक्ष में वोट करेंगे, और अगर वो ऐसा करते हैं तो बहुत संभव है कि जो जरूरी नंबर चाहिए डेमोक्रेट्स को इम्पीचमेंट के प्रोसेस को बढ़ाने के लिए वो उन्हें सीनेट में हासिल हो जाए और ऐसे में Donald Trump को राष्ट्रपति पद से हटाया जा सकता है। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया को हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा देखने के लिए कि क्या जब तक ये वोटिंग होती है सीनेट में, वहां पर बहस होती है, क्या Donald Trump वहां पर अपने आप को डिफेंड कर पाते हैं, किस तरह से डिफेंड कर पाते हैं, और इस पूरी प्रक्रिया में कितना ज्यादा वक्त लगता है, क्योंकि अब सिर्फ 7 दिन बचे हुए हैं जो बाइडन को राष्ट्रपति पद की शपथ लेने में, और ऐसे हालत में अगर ये प्रक्रिया लंबी खिंचती है तो एक राष्ट्रपति के रूप में ट्रंप जरूर अपना कार्यकाल पूरा कर लेंगे।
अभिषेक, हम आपको रोकना चाहेंगे। इसी पर मजीद तफसीलात के लिए हमारे साथ जुड़ गए हमारे नुमाइंदे रमेश रामाचंद्रा। रमेश, आपके पास क्या ताज़ा तफसीलात है? इस वक्त कांग्रेस की वोटिंग चल रही है।
जी, जैसा अभिषेक बता रहे थे कि अभी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, जो कि उनका लोअर चेंबर ऑफ लेजिस्लेचर है, वहां पे वोटिंग इस वक्त चल रहा है और ये देखना होगा कि अगर हाउस वोट करता है इस रेजोल्यूशन पे तो क्या उपराष्ट्रपति माइक पेंस उस रेजोल्यूशन को मानेंगे या नहीं। अभी तक जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, माइक पेंस ने कहा है कि वो उस पक्ष में नहीं है कि 25th amendment को इन्वोक किया जाए ताकि राष्ट्रपति ट्रंप को पद से हटाया जाए। तो ये देखना होगा कि आगे चलकर वाइस प्रेसिडेंट पेंस का क्या रवैया होगा। बट अगर आपको प्रोसीजर में आपको दर्शकों को समझा दूं तो अगर हाउस रेजोल्यूशन पास करता है और उपराष्ट्रपति उसको खारिज करते हैं तो कल थर्सडे रात को इंडिया टाइम के हिसाब से हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स एक इंपीचमेंट मोशन पे वोट कर सकता है और ये अमेरिकी इतिहास में ये पहली बार होगा कि एक राष्ट्रपति को दो बार हाउस इम्पीच करेगा। लेकिन इसके साथ में ये भी देखना होगा कि जो उनके जो अपर चेंबर है यानी सेनेट में डेमोक्रेट्स को 2/3 मेजॉरिटी चाहिए ट्रंप को इम्पीच करने के लिए। यानी कि जो सेनेट में 100 मेंबर्स हैं, 100 में से 67 मेंबर्स चाहिए ट्रंप को इम्पीच करने के लिए। यानी कि एज ऑफ now अभी सेनेट में 50-50 का मेजॉरिटी है, 50 डेमोक्रेट्स के पास है, 50 रिपब्लिकन्स के पास है। तो ये देखना होगा क्या 17 रिपब्लिकन्स डिफेक्ट करेंगे और ट्रंप के इम्पीचमेंट मोशन के फेवर में वोट करेंगे या नहीं। That's the latest we are picking up from the US.
Ramesh Ramchandran, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि जिस तरह से आप सीनेट का पूरा प्रोसेस बता रहे हैं कि 50-50 का मामला वहां पर चलेगा, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि जब से कैपिटल हिल्स के ऊपर हमला हुआ है तब से उन्हीं के पार्टी के कुछ लोग उनसे नाराज़ हैं उस हमले के बाद से, कि वो बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं किया, और आगे भी वो इस तरह के वो जो उनके ऑर्डर पास हो रहे हैं उसको लेकर भी वो नाराज़ हैं। तो क्या वहाँ पर जाके ट्रंप के लिए कुछ मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं?
जी बिल्कुल, पिछले 2 दिनों में हमने देखा है कि ट्रंप के रिपब्लिकन पार्टी में ही कुछ ऐसे लॉ मेकर्स हैं जिन्होंने नाराजगी जताई है कि कुछ पब्लिक कमेंट्स किए हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक कोई रिग्रेट जाहिर नहीं किया है 6 जनवरी के इंसिडेंट को लेके। इनफैक्ट कुछ घंटे पहले ट्रंप मैक्सिको बॉर्डर पे एक इवेंट, पब्लिक एड्रेस उन्होंने किया है, जिसमें उन्होंने दोबारा ये जिक्र किया कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा जो लोग थे उनको उत्तेजित करने के लिए, और ये कहते हैं, अभी भी मानते हैं कि जो हुआ वो टोटली अप्रोप्रिएट था। तो ये देखा जा रहा है कि रिपब्लिकन पार्टी में भी कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ ऐसे मेंबरान हैं जो चाहते हैं कि Trump should have actually condemned the violence and express regret at what happened, जो उन्होंने अभी तक नहीं किया है। तो हाउस और सेनेट में ये भी देखना होगा कि क्या रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर भी क्या उनके खिलाफ जो वोटिंग होगी उसमें भाग लेते हैं या नहीं।
जी, ये भी देखना होगा। तो ये तमाम प्रोसेस अभी चलता रहेगा, लेकिन हाल फिलहाल अभी की ताज़ा खबर ये है कि कांग्रेस की इस वक्त वोटिंग जारी है और आगे उनके साथ क्या होगा ये अभी कुछ ही देर के अंदर साफ हो जाएगा कि आगे मामला चलेगा या नहीं चलेगा, और नायब सदर माइक पेंस इसको किस तरह से लेते हैं ये भी देखने की बात होगी। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया रमेश इस तमाम तफसीलात के लिए, और हम अपना खबरनामा यहीं अपना इख्तिताम पज़ीर करते हैं। अब हमको इजाज़त दीजिए, आदाब।